दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान टीम ने दूसरे वनडे मुकाबले में न्यूजीलैंड टीम को सात विकेट से हराकर पांच मैचों की श्रृंखला में दो जीरो से बढ़त बना ली है। अब कप्तान बाबर आजम ने तीसरा वनडे मैच जीतने के लिए अपने प्लेइंग इलेवन में दो खतरनाक और खिलाड़ियों को शामिल किया। तो दोस्तों, ऐसे में यह मैच कहाँ खेला जाएगा, कितने बजे खेला जाएगा, क्या रहने वाली है पाकिस्तान टीम की प्लेइंग 11 और हेड टू हेड Record में किसका पल्ला भारी है, मैं इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों, ऐसे में वीडियो रहने वाला काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग, तो वीडियो के अंत तक बने रहे। और भी दोस्तों, आप भी चाहते हैं कि पाकिस्तान टीम तीसरा वनडे मैच जीतकर सीरीज तीन जीरो से अपने नाम कर ले, तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। वहीं दोस्तों, क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर पर सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। चलो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच पाँच मैचों की वनडे श्रृंखला का तीसरा ODI match national cricket stadium Karachi में खेला जाएगा। यह मैच तीन मई यानी वेडनेसडे को पाकिस्तान के समय अनुसार दो बजकर तीस मिनट पर खेला जाएगा। बात करें Pitch Report के बारे में, तो यहाँ पर अब तो टोटल बावन वनडे मुकाबले खेले गए, जिनमें से पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम को 24 मुकाबले में जीत मिली है, जबकि दूसरे इनिंग में बल्लेबाजी करने वाली टीम को 26 मुकाबले में जीत मिली है। वहीं दो मुकाबले का कोई रिजल्ट नहीं निकली है। यहाँ की फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर के बारे में बात करें तो दो सौ चालीस रन है, जबकि दूसरे इनिंग की एवरेज स्कोर के बारे में बात करें तो दो सौ बारह रन है। यहाँ की हाईएस्ट स्कोर के बारे में बात करें तो तीन सौ चौहत्तर रन है, चार विकेट के नुकसान पर जो भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ बनाया था। यहाँ की लोवेस्ट स्कोर के बारे में बात करें तो एक सौ पंद्रह रन है, दस विकेट के नुकसान पर जो बांग्लादेश ने पाकिस्तान के खिलाफ बनाया था। अब बात करें इन दोनों टीमों के बीच हेड टू हेड Record के बारे में, तो इन दोनों टीमों के बीच अब तो टोटल एक सौ ग्यारह वनडे मुकाबले खेले गए, जिनमें से पाकिस्तान टीम को सत्तावन मुकाबले में जीत मिली है। वहीं न्यूजीलैंड टीम को पचास मुकाबले में जीत मिली, जबकि तीन मुकाबलों का कोई रिजल्ट नहीं निकला, जबकि एक मुकाबला का टाई रहा। ऐसे में देखा जाए तो पाकिस्तान टीम का पल्ला भारी लग रहा। अब बात करें पाकिस्तान टीम की प्लेइंग 11 के बारे में, तो पाकिस्तान टीम की तरफ से फ़खर जमान के साथ इमामुल हक एक बार फिर से पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे, जबकि तीसरे नंबर पर कप्तान बाबर आजम, चौथे नंबर पर अब्दुल्ला शफीक, चौ पाँचवें नंबर पर मोहम्मद रिजवान विकेट कीपर बैट्समैन, छठे नंबर पर आगा सलमान, सातवें नंबर पर शादाब खान, आठवें नंबर पर मोहम्मद नवाज, नौवें नंबर पर शाहीन शाह अफरीदी, दसवें नंबर पर हारिस रऊफ, ग्यारहवें नंबर पर नसीम शाह। दोस्तों, ये रही पाकिस्तान टीम की प्लेइंग 11। दोस्तों, इस तो पाकिस्तान टीम की पॉसिबल प्लेइंग 11 है, लेकिन पाकिस्तान टीम लगभग लगभग इसी प्लेइंग 11 के साथ उतर सकती है। दोस्तों, आपके अनुसार तीसरा वनडे मैच कौन सी टीम जीतने वाली है, आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, शुक्रिया।